Good morning. तो आप सभी लोग आज 10 नंबर लगभग ऐसे ही लूट रहे हैं। वैसे इस साल के मुताबिक 5 नंबर Prose से और 5 नंबर poetry से मैचिंग के लिए दिया गया था, तो 10 नंबर और उससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी होंगे, वो अलग हो जाएंगे, यानी 13-14 नंबर। कभी-कभी पूछ देता है कि बताइए फलाना Prose ये कौन सा है, स्टोरी है कि नॉवल है, इससे भी 1-2 नंबर बनने के आसार हो जाते हैं, यानी काफ़ी नंबर है। आपको मैचिंग से लेकर के ऑब्जेक्टिव तक संभालने में काफ़ी मदद मिलेगी। आइए हम लोग इसके लिए क्या करना चाहेंगे, बस और बस केवल आपको Prose का नाम, राइटर्स का नाम, उसी तरह poetry का नाम, उनके पोइट्स का नाम याद करना है। केवल याद करने से 5 से 10 नंबर आपको मिल जाती है, तो इससे बढ़िया और क्या अप्रोच होता है। आइए हम लोग देखें, जैसे कि poetry सेक्शन में हम लोग 10 नाम याद रखें, इसी 10 से 5 नंबर तो सॉलिड हो जाएंगे, ऑब्जेक्टिव्स में भी काम आ जाएंगे। फिर हम इसके बारे में बताएंगे, कविता पढ़ाएंगे ही, कवि के बारे में बताएंगे, उनके जीवन मरण, उनके वर्क्स, रचनाएं, उनसे भी मार्क्स मिलेंगे। मार्क्स लेने के ट्रिक्स अलग हैं, पढ़ने के तरीके अलग हैं, सारा चीज़ पढ़िए। आइए जॉन डन, पहला है जॉन डन, इसको डन नहीं पढ़ लोगे। जॉन डन, उसने लिखा है sweetest love I do not go. Short में आप कह सकते हैं sweetest love I don't go. ये गो पुरानी इंग्लिश है, इसलिए स्पेलिंग ई एक्स्ट्रा है। दूसरा है वाल्ट व्हिटमैन, जिसने लिखा सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। तीसरा W H Auden, now the leaves are falling fast, falling नहीं बोलोगे, फॉलिंग। चौथा जॉन किट्स टू ऑटम, यानी ओ टू ऑटम। पांचवा है वाल्टर डेलामेयर, इसने लिखा एन एपिटाफ। छठा है रूपर्ट ब्रुक, जिसने लिखा द सोल्जर, सोल्डियर नहीं पढ़ लोगे, soldier. And T S Eliot, Macavity the mystery cat, Macavity the mystery cat. And Keki N Daruwalla, fire him. कहानी या बुझावल के हिसाब से नहीं रटेंगे, ये नहीं के के की दारू वाला दारू पी करके आग लगा दिया, ये सब टिप्स नहीं काम करेंगे। सीधा सीधा रटिए, नेमिंग याद करना है, टिप्स की जरूरत नहीं पड़ेगा। डी एच लॉरेंस स्नेक लिखा, इस स्नेक को द स्नेक भी कर दे, कोई फर्क नहीं पड़ेगी। और आगे कमला दास ने माय ग्रैंड मदर्स हाउस लिखा। ये सारे दस के आप रट लेते हैं तो मैचिंग में काहू दिक्कत नहीं होगा, कौनो दिक्कत ना होगा। आइए हम लोग लेते हैं, जैसा देखिए हम लोग चलते हैं सेट वन में match the poets given in list A with appropriate titles from list B, five marks के। जैसे वाल्टर डेलामेयर अभी अभी हम लोग पढ़े थे, वाल्टर डेलामेयर ने एन एपिटाफ की रचना किया। ये कहाँ पर एन एपिटाफ? वन का थ्री, वन का थ्री। बी है John Keats to autumn, to का फाइव यानी बी का five. C Rupert Brooke, Rupert Brooke ने कौन सा लिखा? The soldier one. And Keki N Daruwalla वही फायर हिम, तो फायर हिम कहाँ पर है? टू में। एंड वाल्ट व्हिटमैन, एक बच गया सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, मिला लो, आंसर सही दिए हैं। यही मैचिंग का आंसर इस तरह से दोगे, वन का थ्री है ना, ए का थ्री, बी का फाइव, सी का वन, डी का टू, ए का फोर। इस तरह से आंसर देने मेरे बच्चे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में नहीं पूछता है, ऑब्जेक्टिव में पूछेगा सीधा सीधी, वो भी हम एक दिन करवा देंगे दस नाम से। जैसे sweetest love I do not go या I don't go has been composed by की रचना की गई है और चार कवि का नाम देगा, एक चुनना है जॉन डन। इस तरह से ऑब्जेक्टिव भी इससे बनेंगे, काफी मार्क्स आएंगे। दूसरा सेट देखो, match the poets in list A with the works in list B, works W R K S works, computer ji works A D नहीं, works W R K S, works माने होता रचनाएं। Kamala Das my grandmother's house, John Donne sweetest love I do not go, Walter de la Mare an epitaph है ना, एंड आगे कंप्यूटर जी बढ़ाइए, Rupert Brooke the soldier and D H Lawrence a snake. तो वन का थ्री आप आ गए माई ग्रैंड मदर्स हाउस। दूसरा है John Donne sweetest love I do not go, C Walter de la Mare an epitaph, D Rupert Brooke the soldier four and E का टू आप देख रहे हैं माई ग्रैंड मदर्स हाउस। ई में D H Lawrence two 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 a snake या है ना, और कमला दास साथ साथ माई ग्रैंड मदर्स हाउस। इस तरह से हम लोग मिलान कर रहे हैं। आइए तीसरा, Match the names of the poets given in list A with their works in list B. फिर से मिलान करना, तीन तीन सेट बनवा दी, इससे फालतू रहता नहीं, इसी को ऊपर नीचे करके पूछता है। रूपर्ट ब्रुक द सोल्जर कहीं पर होगा, मैं छोटा कर लेता हूं ताकि आपको दिखाई पड़ जाए। आ, आ गया है, वन का फाइव, ए का five. Walt Whitman song of myself one, W H Auden now the leaves are falling fast, Kamala Das my grandmother's house and John Donne sweetest love I do not go. अब देखिए ए का फाइव, ए में कौन है? रूपर्ट ब्रुक, फाइव हो गया। बी में वन, बी का वन ठीक है, थ्री का, अ, सी का थ्री ठीक है, डी का two, two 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 my grandmother house ठीक है, एंड जॉन डन वन का फोर स्वीटेस्ट लव। यानी तीनों सेट हमने बनवा दिया। अब प्रोज सेक्शन बचते हैं मेरे बच्चे। प्रोज सेक्शन में दो चीज को याद रखना है, Writer और उनके चाहे वो एसेज हैं, लेसन्स के नाम याद रखने हैं, चाहे वो एसेज हैं, ड्रामा या कॉमेडी है, स्टोरी है या फिर स्पीच है, उन सब चीज़ को भी याद रखना है, इससे भी ऑब्जेक्टिव में काम आएंगे। जैसे कि पहला देखते हैं इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, ये एक एसे है जिसको महात्मा गांधी ने लिखा। अब आपको पूछ लेता है Indian civilization culture has been written by, तो भी महात्मा गांधी, और Indian civilization culture is dash, number one a story, number two a novel, number three an essay and number four drama. आपका क्या होगा? एन एसे। या भारती माहोम स्पीच है डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा, a pinch of snuff story है मनोहर मालगांवकर की, एंड I have a dream एक स्पीच है मार्टिन लूथर किंग जूनियर की। आइए, ideas that have helped mankind Bertrand Russell की है और यह एक एसे है। The artist या एन आर्टिस्ट स्टोरी है सिगा नाया की है, and a child is born एक एसे है Germaine Greer, Germaine Greer. How far is the press एक एसे है डोरोथी एल सेयर्स की है, और साथ ही साथ the earth एक स्टोरी है एच ई बेट्स की है। उसके बाद आप लेते हो India's through a traveller's eyes एक एसे है पर्ल एस बक की है, है ना। और a marriage proposal drama, drama में भी कॉमेडी है, हास्य व्यंग से भरा हुआ सुखांत नाटक है एंटन चेखव, ये रशियन Writer है। तो सभी का स्थान हम अलग-अलग रूप से बताएंगे। अभी मैचिंग में हम बता रहे थे match the authors in list A with the works in list B, Pearl S Buck अभी हम लोग पढ़े थे। India through a traveller eyes आएगा नीचे। दूसरा है Martin Luther King Junior our dream. तीसरा हम लोग सी में लेंगे Mahatma Gandhi India इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर इंडिया नहीं, इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर इंडिया तो उधर है। बर्ट्रांड रसल, बर्ट्रांड रसल ने लिखा था कौन सी ideas that have helped mankind and Siganaya the artist. अब हम देखते हैं ए का थ्री, ए में क्या है, Writer कौन से हैं? तो ए के Writer हैं Pearl S Buck. Pearl S Buck three को लिखे इंडिया अथवा टेबुलर साइज, ये ठीक है। बी के टू, तो बी में कौन से Writer हैं हम लोग देख लें। B Martin Luther King Junior two our dream सही है। सी महात्मा गांधी इसने लिखा है इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर, सी का वन, वन में इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर है, सही है। अब आपने देखा कि हमारा डी बर्ट्रांड रसल का है जो फाइव होगा, डी का five ideas that have helped mankind. उल्टा भी रह सकता है, उधर का इधर कर देगा, इधर का उधर, उससे कौनो मतलब नहीं है। आगे एंड लास्ट वन सिगानाया the artist या एन आर्टिस्ट। अब हमारा दूसरा भी है, ये दूसरा मॉडल हो गया, एक दो मॉडल करके बनाए हुए रखोगे, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं होता है, इन्हीं दस में से एक पूछता है, याद रखेंगे। ग्यारह Prose है और दस पोएम्स है, ग्यारह दस इक्कीस को रट जाना है। आगे एच ई बेट्स, अब एच ई बेट्स ने लिखा था the earth one का फाइव सही है। जर्मन ग्रीर ऐसा लिखा है चाइल्ड is born, B का थ्री सही है। डोरोथी एल सेयर्स ऐसा how free the press को लिखा, यानी सी का फोर। एंड डी है Martin Luther King Junior two our dream. And doctor Zakir Hussain लिखा भारत is my home, जो शायद वन में है, यानी एक्यूरेट आंसर हो गए, सही आंसर है। इस दस को आप पोएम को और दस ग्यारह Prose को पूरे याद कर लेंगे, उसके राइटर्स और पोइट्स को, तो आपके मैचिंग तो बढ़ ही जाएंगे, ऑब्जेक्टिव में भी सहायता देगी। ऑब्जेक्टिव हम अलग से बनवाएंगे मेरे बच्चों, सिलेबस वही है। अब नई शिक्षा नीति जब लागू हो रही है तो सारे चीज़ आपके बदल रहे हैं। ये बाईस से परीक्षा नई शिक्षा नीति में होगी, इक्कीस में लागू होने वाली है, और इक्कीस से कॉम्पिटिटिव बच्चों के लिए सीईटी होगी, जिसमें इंग्लिश यहाँ पर क्लास होती है। ऑल ओवर इंडिया के सीईटी अलग-अलग होंगे, मैट्रिक लेवल के अलग, इंटर के अलग और ग्रेजुएशन लेवल के अलग। तो इक्कीस सौ शुरुआत है। आप मेरे साथ जुड़े रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें और यूट्यूब सब्सक्राइब जरूर करें, करवावें, शेयर करें, करवावें, लाइक करें, करवावें। नोटिफिकेशन मिलेगी, सूचनाएं मिलेंगी और छोटे-छोटे ज्ञान प्रैक्टिस इस पर निःशुल्क हुआ करेगा। फिर से जोड़ लीजिए अपने आप को, हम लोग चलते रहेंगे। Okay, see you. A Kumar sir Samastipur, YouTube पर मैं सर्च कर लोगे और देखते रहोगे, चलते रहोगे, जोड़ते रहोगे, जोड़ाते रहो, फैलाते रहो, बढ़ाते रहो। धन्यवाद, बाय बाय।